असलाम लेकूम एब्रीवान मैं हूं कवल आयू फ्रॉम फॉर्ण वर्लाइफ और आप स्मार्ट रिव्यूज में हम क्यू मोबाइल के एक ने हैंजट का रिव्यू करेंगे जिसका नाम है क्यू मोबाइल X32 पावर और इसे पावर इसलिए काह जाता है क्यूंकि इसकी जो ब आप यहांसे पर भी देख सकते हैं हमें कामरा नजर आ रहे है इसका इसकी राइट साइट पे हम देख सकते हैं पावर बटन, माइक, left side पे हमें volume keys नजर आ रही है इसकी और इसके top पे USB port और audio jack. इसके अलावा अगर हम इसकी back side देखे तो थोड़ी सी pattern है और क्यों बाल की हमें latest branding जो है वो नजर आ रही है, we can see the camera and flash light. अब हम इस handset की display के बारे में बात करते हैं, ये entry level एक handset है, आप देख सकते हैं इसे, it comes with android marshmallow 6.0 इस handset का जो OS है और मैं आपका बताती चलो कि इस handset में जो processor है, it is 1.2 GHz quad core processor, विलामो के थूर इसकी device details देख लेते हैं हम लोग, जिसके मैं आपका बताया था कि इस handset में android marshmallow 6.0 OS है, इस handset के आप screen resolution देख सकते हैं 480 x 800 और इसका DPI भी देख सकते हैं 225, it comes with 1.2 GHz quad core processor, media tech के chipset used हुई है इस handset में और यहां से अगर हम लोग, इसका graphic driver देखे तो आप देख सकते हैं Mali 400 MP and when we talk about the memory of this handset, आपका बताती चलो कि इस handset में जो memory है, it is 1 GB RAM और 8 GB ROM है, इसमें 8 GB internal storage है, और अगर आप memory expand करना चाहते हैं तो आप इस SD card भी यूज कर सकते हैं up to 32 GB, और इसके इलाब अगर हम इस handset की कुछ features के ओपर बात करें तो मैं आपका बताती चलो कि इस handset का camera है, इसका rare cam है, it's 5 megapixel rare cam, with a flashlight, और इसका front cam है, it's smart camera, इसका मतलब एक VGA cam है इसमें, और जै battery है, it's 2500 mAh battery, जो के एक entry level handset के लिए काफी ज्यादा होती है, like if you'll use this handset for whole day, तो अभी इसकी जो बैटरी है वो long lasting है, और इसके लावा में इस handset के बारे में ये बताना चाहूंगी, एक entry level handset है, plus जो smartphone heavy users है, वो ये handset ना खरीदे है, लेकिन जो new smartphone users है, जिनका जो limited user smartphone का, वो ये handset use करें, तो ये उनके लिए perfect handset है, well viewers, that's all for now, I hope आपको review पसंद आया होगा, और in case, अगर हम लोग ने कुछ चीज मिस कर दिया, ये कोई ऐसी चीज है जो आपको review में वालूम नहीं हुई, तो आप हमें comment box में भी बता सकते हैं, या आप हमें email भी कर सकते हैं, we'll get back to you with your reply and till then, keep visiting our website, don't forget to follow us on Facebook and Twitter, Allah Hafiz.